जेहिं दोस्तों सागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साइट के बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा वस्त देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को स स्क्राइब कर लें बेल आइकन दवाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी आप के हां तक पहुंचे एक कॉस्चन है जो आपके बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन है और किसी ने किसी अक्जाम में जरू पूँचे गए हैं तो आज का फर्ष्ट कॉस्चन है क अकालपुरस गांधी किसने इस जीबनी की रशिना की है इस जीबनी की रशिना किसने की है तो यहां पर आपका राइट आंसर है जैनेंदर बिल्कुल चाही राइट आंसर होगा अकालपुरस गांधी जीबनी की रशिनाकार कौन है जैनेंदर कुमार है जिसका प्रकासन का प्रकासन हुआ था तो यह भी आपके सन भी आपको यहाँ पर याद रखना है question number आपका दो पूंचा है गड़े संकर विध्याती रचत गांधी जीवनी है बापू कर्मबीर गांधी या फिर स्री गांधी अकालपुरस गांधी 2011 में यह आपका TGT में पूंचा गया था महत्वण question है right answer होगा आपका विकल नंबर B यानि की स्री गांधी आपका यहाँ पर सही answer है स्री गांधी right answer होगा विल्कुल सही answer बताया है गले संकर बिध्याती द्वार रचत है गांधी जी की जीवनी का नाम है स्री गांधी अंगला question क्या पूंचा है तो अंगला question यहाँ पर देख लेते हैं question number 2 आपका यहाँ पर दिया गया है question number 3 है अपना यहाँ पर क्या है महतमा गांदी जी की जीबनी महतमा गांदी के लेखक है महतमा गांदी जी की जीबनी महतमा गांदी के लेखक कौन है यह आप से यहाँ पर पूँचा है रामचंद्र बर्मा है इस्वर इस्वरी परसाद सर्मा है संपून अनन्द है यह के सब परसाद से है तो आपका सई आंसर है, रामचंद्र बर्मा आपका है यह बिकल्ब नमबर आपका सई आंसर है गांदी जी जीवनी महतमा गांदी इसके लेख़र रामचंद बर्मा है और अंगला question क्या पुंचा है? question number 4 देख लेते हैं कि मनीसी की लोक्यात्रा किसकी जीवनी है जीवनी है और जीवनी से संबंदित महत्वण question है अपने यहाँ पर तो मनीसी की लोक्यात्रा किसकी जीवनी है तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर C यानि कि कभी राज गोपी नात की कभी राज गोपीनात विकल्प नमबर C आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही राइट आंसर होगा विकल्प नमबर C कलम का सिपाही किर्ती के लेखक कौन है प्रयम चंद्र है अमरित राय है विश्णु प्रभाकर है राम बिलास सर्मा है कौस्चन नमबर 5 है महत्वपुन है और इसका जो सही आंसर होगा वह क्लम का सिपाही किर्ती के लेखक आपसे यहाँ पर पूँचा है और आपका यहाँ पर सही आंसर है कौस्चन नमबर 5 का विकल्प नमबर C आनिकी अमरित राय आपका सही आंसर है अमरित राय बिल्कुल सही right answer होगा अमरित राय जिनों ने बता है कलम का सिपाही एक जीबनी प्रतान किरती है और इसके लिए खक अमरित राय है और जो है मुंसी प्रियमचंदर की जीबनी लिखी गई है इसमें question number आपका यहाँ पर 6 क्या पूँचा है तो यह 2017 में पूँचा गया था कि प्रियमचंदर जीबनी कलम का मजदूर की रशिनाकार है इसकी रशिनाकार बताना है अमरित राय है सेवरानी देवी मदन गोपाल अभिशन प्रभाकर तो आपका सही answer है मदन गोपाल आपका सही answer होगा देखिए यह आपका 2017-18 में एक question पूँचा गया है महत्तपुन question है और अंगला question क्या पूँचा गया है तो question number 7 यहाँ पर दिया है कलम का सिपाही हिंदी गद्ध की किस विदा की रशिना है कलम का सिपाही यह किस विदा की रशिना है यह आपको बताना है आत्मकता है, संसमनन है, रिपूरताज है या फिर जीबनी है तो question number 7 का आपका जो सही answer होगा भै आपका right answer विकल्प number D आनि की जीबनी आपका यहाँ पर सही answer है जीबनी आपका सही answer है बिलकुल चाही यहाँ पर पूँचा है कलम का सिपाही के लेखक कौन है यह है, एक कलम का सिपाही जीबनी है और इसके लेखक पूँचा है आपसे प्रेमचंद्र, सरत्चंद्र, अमरेतराई, या दयानन सरोस्वती तो question number 8 का आपका जो सही answer है भै क्या है right answer तो 8 का right answer आपका यहाँ पर होगा विकल्प नमबर B आनि कि अमरेतराई आपका सही answer है अमरेतराई आपका सही answer बिलकुल सही विकल्प नमबर B right answer है question number 9 पूँचा है आबारा मसीहा किसकी जीबनी है प्रेमचंद्र, पंत, सरत, चंद्र, अनिराला question number 9 है और 9 का आपका जो सही answer है भै क्या है right answer बताईए question number 9 का right answer आबारा मसीहा किसकी जीबनी है तो आपका यहाँ पर सही answer है question number 9 का विकल्प नमबर आपका यहाँ पर B right answer है यानि कि सरत चंद्र सरत चंद्र आपका यहाँ पर सही answer विकल्प नमबर B right answer है साहित्यकार है सरचंद्र जी की जीवनी है आवारा मसीहा और इसके लेखक है जो है आवारा मसीहा किस की जीवनी है तो यह सरचंद्र आपका राइट आंसर है अंगला question क्या है तो अंगला question देख लेते हैं यहाँ पर क्या पूँचा है तो question number 10 पूँचा है यहाँ पर कि आबारा मसीह है इन में से किस साहितकार की जीवनी है तो वही question आपका double हो गया है यहाँ पर सरत चंद्र आपका right answer है अबारा मसीह किस रण्यासकार की जीवनी से समबन्दित है तो एक question भी वही है आप से और आपका right answer है shireT-Chandra आपका right answer है question number 12 यहाँ पर आपसे क्या पूँचा है क्या प्यूचा है question number 12 पूँचा है क्या पूँचा आपका आवारा मसीह किस विदा की रचना देखिए बही कॉस्चन आपका यहां पर डवल हो गया है लेकिन अलग-अलग परिच्छा में इस प्रकार जो है आपका पूंचा गया कॉस्चन है और आपका सही आंसर है यह जीवनी है तो विकल्प नंबर आपका सी यहां पर राइट आंस है तो आपका सही आंसर होगा यहां पर विष्णू प्रभाकर विष्णू प्रभाकर आपका सही आंसर है विष्णू प्रभाकर यानि की विकल्प नंबर यह आपका यहां पर सही आंसर है विष्णू प्रभाकर इसके लेखक है और विष्णू प्रभाकर इसके लेखक है जीवनी लेखक नहीं है पूँचा है आपसे यहाँ पर बताइए बैक कौन सा लेखक है चार विकल्प है राम बिला सर्मा है अमरित राय है अग्ये है या पर बिश्णू प्रभाकर कौस्चन नमबर 14 का आंसर बताने है महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर सही आंसर है चाहुदा है का बी आनिकी अग्ये आपका राइट आंसर है अग्ये आपका सही आंसर है बिल्कुल चाही विकल्प नमबर बी आपका राइट आंसर है और अंगला कौस्चन क्या पू से अनन्मिया तक तो 15 आपका जो सही आंसर है आपका राइट आंसर 15 का बी आन की आवारा मसीहा आवारा मसीहा आपका यहां पर सही आंसर है और question number आपका यहाँ पर 16 क्या पूँचा है नेमनमया से कौन सी कृति जीवनी विधा से सम्बंदत नहीं है देखे जीवनी विधा से सम्बंदत नहीं है तो बहुत करना है आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर होगा जीवनी विधा की रचना नहीं है तो बसेरे से दूर आपका राइट आंसर होगा बसेरे से दूर आपका राइट आंसर हरी बंस राय बच्चन जी की आत्मकता है यह बसेरे से दूर और अंगला कॉस्चन क्या पूँचा है तो अंगला कॉस्चन यहाँ पर आपका दिया गया है कि इनमें से एक किर्ती जीवनी नहीं है यहाँ पर भी आपके लिए बताना है कौन सी बहे किरती है जो जीविनी नहीं है question number 17 है महत्वपून है और आपका यहाँ पर जो सही answer होगा 17 का बहे है विकल्प number C आनिकी अन्या से अनन्या तक अन्या से अनन्या आपका यहाँ पर right answer है अन्या से अनन्या इस्त्री विथा की आत्मकता है और इसकी लेकी का प्रभाखेतान इसकी लेकी का मानी जाती है अंगले question क्या पूँचा है तो question number 18 यहाँ पर पूँचा है तो आपका सही answer है विकल्प number C आनिकी विस्वनात तरपाथी आपका यहाँ पर सही answer होगा ब्यमकेस दर्वेश के लेखक माने जाते हैं और ब्यमकेस दर्वेश जो है आचार हजारी पर साथ दुवेदी की जीवनी है जिसे विस्वनात तरपाथी ने लिखा है अंगला question क्या पूँचा है तो अंगला question आपका यहाँ पर जो है आत्मकता से संबंदित महत्वण question पूँचा क्या है तो देखिया आत्मकता से first question है यादों की बारात किसकी आत्म कथा है यादों की बारात और किसकी आत्म कथा है यह आपको यहाँ पर बताना है तो question number आपका एक है और इसका जो सही answer है विकल्प number C आनिकी जो से मलीहाबादी आपका right answer होगा विकल्प number C आपका right answer है question number आपका 2 क्या पूंचा है तो question number 2 आपका यहां पर दिया गया है देख लेते हैं question number 2 क्या पूँचा गया है तो यहां पर पूँचा गया है आपसे कि विधा की दरश्टी से अस्ति और भवती किर्थी क्या है आत्मकता है उपन्यास है पत्र साहित है या निवंध है तो दो का राइट आंसर आप यहां पर बताएए क्या होगा question number 2 का राइट आंसर महत्वण question है और बिलकुल सही answer है आपका यहां पर विकल्प number 1 यानि कि आत्मकता है यह क्या है विधा की दरश्टी से अस्ति और भावती क्या है आत्मकता है तो विकल्प number 1 आपका सही answer है और अंगले question क्या पूँचा क्या है तो question number 3 आपसे यहां पर पूँचा है जी आईची प्रवक्त परिक्षा है पूँचा क्या है question 2015 में एक कहानी एवी आत्मकता कि लेकी का पूँचा है रम्ण का गुपता है कोसम अंसल है मनुभंडारी है प्रभाकेतान है question number 3 है और आपका सही answer क्या है तो question number 3 का right answer है आपका B आन की मनुभंडारी आपका यहां पर सही answer है बिल्कुल सही मनुभंडारी जोनों ने बताया है उनका यहां पर सही answer होगा मनुभंधारी है एक कहांई है और अंगला कॉस्चन आपका verdad क्या पूण पर दिया ग्या ग्या है देखे तो question नंबर तरह का right answer आपका इहां पर जो है विकलत नंबर सी याणि कि अब में नाच्यू बहत गोपाल आपका राइट आंसर होगा विकल नमबर सी जन्हों ने बताया है उनका राइट आंसर होगा और इसके ज jullie नहीं अधकार एससी साहेत्कार अमरित लाल लांगर का उन से अब तक की उपन्यासों की लीक से हट कर सरवता मौलिक उपन्यासे ए अंगले कॉस्चन क्या पूँचा है तो अंगले कॉस्चन है गालिब चूटी सराव इनमें से किसकी आत्मकता है आत्मकता है गालिब चूटी सराव और किसकी आत्मकता है मुद्रा राक्चस मौहन राक इस कमलेश्वर रवेंदर कालिया कॉश्चन नमबर पांच है महत्तुपूर्ण है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है भै क्या पूँचा है तो कॉश्चन नमबर पांच का राइट आंसर विकल नमबर डी रवेंदर कालिया आपका यहाँ पर सही आंसर होगा रवेंदर कालिया जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल चाही रवेंदर कालिया आपका सही आंसर है अंगला कॉस्चिन क्या पूँचा है तो यहाँ पर आपका दिया गया है विकल्प नमबर C आपका राइट आंसर है, जब कोई व्यक्ति अपनी जीवनी स्वयम लिखता है, तो उसे आत्मकता कहते हैं, ऐसी दरश्टी से हिंदी की प्रितम आत्मकता, बनारसी दास से जैन की है, अर्द कतानक मानी गई है, हिंदी की कौन सी जो है, आत्मकता जो है, य ऐसे लिक लेते हैं, यहां पर आपका क्या दिया ग pen question, यहाँ पर आपका अंगल्प दिया गया है, Всё, question number 7 आपसे पहुचा है, अर्ध कतानक किस विधा की रचिना तो वही Teacher आपसे यहां पर पहुचा है, question गुमा की पहुचा गया है, और आत्मकता है, अपनार्प की पहुं हिंदी की पहली जीवनी, हिंदी की पहली कहानी, हिंदी की पहली आत्मकता या हिंदी की पहली का बिनाटिका तो आपका सही आंसर यहां पर है, जो बनारसी दास जयन है, इन्होंने लिकी थी हिंदी की पहली आथम कता यानकी विकल्प नमबर भी आपका यहां पर सही आंसर होगा, अर्द कतानक है तो अर्द कतानक ये फिर से आपका डबल हो गया है आत्म कता है अर्द कतानक किस वितधा की रचिना है ये आपकी आत्म कता है ये भी आपका डबल हो गया है यहाँ पर बहुत सारी कॉस्चन आपकी डबल हो गये हैं अंगले कॉस्चन है नेता जी स्वास्चन लिखी गई अपनी आत्म कथा का नाम क्या है तरोन के सौपने कुछ आप बीती कुछ जग बीती या परीब राजक की प्रजा या फिर आत्म निरिक्षन question number है आपका यहाँ पर 12 है और 12 का जो right answer है नेता जी स्वास्चंद बहुत दोरा लिखेते अपनी आत्म कथा का नाम है तरोन के सौपने तरोन के सौपने विकल नमबर यह आपका यहाँ पर right answer होगा विल्कुल चाहिए अंगला question क्या पूँचा क्या है तो अंगला question यहाँ पर दिया गया है आपका देख लेते हैं क्या है question number 113 पूँचा है आत्म निरीक्षण किसकी आत्म कथा है वियोगी हरी सेट गोबिंद दास आचा चत्वर सेंसास्त्री या ब्रंदा बनलाल बर्मा तो आपका है यहाँ पर सही answer है आत्म निरीक्षण तो यह आत्म कथा मानी जाती है और इसके जो लेखक हैं किसकी आत्म कथा है तो बिल्कुल सही यहाँ पर सेट गोबिंद दास आपका सही answer है 2018 में एक question एल्टी ग्रेट में पूँचा गया था अंगला question क्या पूँचा गया है हिंदी में दलत साहित की पहली आत्म कथा किसे ने लिखी हिंदी में हिंदी में जलत साहित की पहली आत्म कथा किसे ने लिखी ओम प्रकास बाल मिकी ने मोहनदास न्यमी सराय या पर कोसल्या वेसंतरीन है या सुरजपाल ने आपका right answer यहाँ पर होगा विकल्प नंबर बी मोहनदास आपका यहाँपर right answer है बेलकुल सही वि subscribe कर लें बेल आइकन दवाएं all पर क्लिक करें ताकि all वीडियो की जानकारी आप कहां तक सबसे पहले पहुँचें जादा ची जादा वीडियो को सेर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाल सभ